नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Teachinfo Smart में। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से अध्ययन करेंगे science के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। मैं सीरीज चला रहा हूँ सुपर थर्टी के, इसमें थर्टी क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है। इसके पहले मेरी चार वीडियो आ चुकी हैं। यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर विजिट करिएगा, वहाँ पर आपको सभी वीडियोज़ मिल जाएंगी। सीरियल वाइज देख लीजिएगा, जिससे कि आने वाले एग्जाम में आपको बेनिफिट मिल सके। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियोज़ का आपको लाभ मिलता रहे। क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे। लिखा हुआ है, भारत का पहला परमाणु रिएक्टर का नाम क्या है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, अप्सरा, नाग, अग्नि, रोहिणी। सबसे बढ़िया तरीका होता है वीडियो को आप पॉज करिए, स्वयं से आंसर दीजिए। आंसर सही होगा तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अप्सरा। भारत का जो पहला परमाणु रिएक्टर है उसका नाम है अप्सरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, डीडीटी की खोज किसने की थी? Penman, John E Salk, doctor Paul Muller, G Domagk. तो क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, doctor Paul Muller. Next question, question number three, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? चार ऑप्शन दिया हुआ है, विक्रम साराभाई, मेघनाद साहा, सी बी रमन, अब्दुल कलाम। यहाँ पर दो रा हो गया है, एक कट जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा, विक्रम साराभाई। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति के अध्यक्ष थे विक्रम साराभाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? Treasure, Alexander Fleming, Waksman, Louis Pasteur. Question number चार का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। Next question, question number five, लिखा हुआ है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ चौरानबे, अठारह सौ बहत्तर और उन्नीस सौ उनहत्तर। तो पाँच नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ उनहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत का पहला परमाणु रिएक्टर अप्सरा कहाँ स्थित है? ट्राम्बे, नांदेड़, भोपाल, अहमदाबाद। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, Trombay. Next question, question number seven, homeopathy चिकित्सा के जनक कौन थे? Hahnemann, Joseph Lister, James Harrison, Hugo de Vries. तो सेवन नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, Hahnemann homeopathy के चिकित्सक हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, कल्पना चावला का जन्म कहाँ हुआ था? चार ऑप्शन है करनाल, इज्जत नगर, कोलकाता, पटना। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Kalpana Chawla का जन्म करनाल में हुआ था। Next question, question number nine, antiseptic surgery का आविष्कार किसने किया था? Edward Jenner, Joseph Lister, Robert Hooke, Leeuwenhoek. तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हो जाएगा Joseph Lister. Question number ten में लिखा हुआ है, भारत का प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ प्रारंभ किया गया? भोपाल, रावतभाटा, तारापुर, बेंगलुरु। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तारापुर में भारत का प्रथम परमाणु बिजली घर प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, लिखा हुआ है भारत की पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र की तुलना रूस के किस प्रक्षेपास्त्र से की जाती है? अग्नि, नामेक, स्कड या नाग। चार ऑप्शन है, एक ऑप्शन इसमें से आपको चूज करना है। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो हो जाएगा सी, स्कड। नेक्स्ट है बारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? संतोष यादव, बचेंद्री पाल, युक्ता मुखी, कल्पना चावला। तो बारह नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा आप ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। Next question, question number thirteen, genetic code की खोज किसने की थी? Louis Pasteur, Penman, John Salk, Hargobind Khorana. तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जेनेटिक कोड की जो खोज थी वो हरगोविंद खुराना जी के द्वारा की गई थी। क्वेश्चन नंबर चौदह लिखा हुआ है, उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? मंडल, मेंडलीफ, डार्विन या ह्यूगो डी ब्रीज ने। तो चौदह नंबर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह लिखा हुआ है, श्री हरिकोटा प्रक्षेपण केंद्र कहाँ स्थित है? तो पंद्रह नंबर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश में स्थित है श्री हरिकोटा। सोलह नंबर में लिखा हुआ है, रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? चार ऑप्शन है, William Harvey, Ronald Ross, Robert Koch, Banting. तो सोलह नंबर का जो आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, William Harvey. Next question, question number seventeen, Bharat ने अपना पहला परमाणु विस्फोट कहाँ किया था?
तारापुर में, पोखरण में, इज्जत नगर में, अहमदनगर में। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पोखरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह लिखा हुआ है, भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोट कब किया था? तो अठारह नंबर में तेरह मई उन्नीस सौ चौहत्तर, अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर, तेरह मार्च उन्नीस सौ अड़सठ, सोलह मई अठारह सौ चौहत्तर। तो अठारह नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को परमाणु विस्फोट किया गया था प्रथम भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। जितने क्वेश्चन बन सकते हैं किसी इवेंट पर वो मैंने सब बनाया हुआ है और सारे क्वेश्चन मैंने जितने भी क्वेश्चन आपको मैं करवा रहा हूँ सभी एग्जाम ओरिएंटेड हैं, इससे बाहर कहीं से कुछ भी नहीं आना है। आप इसी को एक बार, दो बार, तीन बार रिवाइज करते रहे जितनी बार आप कर पाएँ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? उन्नीस नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number A, doctor Homi Jehangir Bhabha. Next question, question number twenty लिखा हुआ है, भारत में निर्मित पहला बहुउद्देशीय उपग्रह कौन सा है? Apsara, Rohini, Aryabhata, INSAT two A. तो बीस नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनसेट टू ए। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, लिखा हुआ है रडार का अर्थ है, अर्थात रडार का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या है? ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है radio dictation and ranging, B में लिखा हुआ है रेडियो डिक्टेशन और सी में लिखा हुआ है रेशनल डिक्टेशन एंड रेडियो और डी में लिखा हुआ है रेडियो डिस्चार्ज एंड रेंजिंग। तो 21 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, radio dictation and ranging. Next question है क्वेश्चन नंबर बाईस, लिखा हुआ है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? बाईस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, तेईस नंबर में लिखा हुआ है भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन है पुणे, गोवा, जयपुर, नासिक। तो तेईस नंबर का आंसर हो जाएगा option number B Goa. Next question, question number चौबीस, मलेरिया के कीटाणु की खोज किसने की थी? Ronald Ross, Ivanovsky, Ian Wilmut, A G Tansley. तो चौबीस नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा रोनाल्ड रॉस ने किया था मलेरिया के कीटाणु की खोज। डीएनए की खोज किसने की थी? पच्चीस नंबर क्वेश्चन।
बैंटिंग व बेस्ट, रॉबर्ट कोच, वाटसन, योम क्रिक, ईवर्थ। तो चार ऑप्शन है, एक ऑप्शन आपको चूज करना है जो कि सही होगा। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। Next question, question number twenty six लिखा हुआ है इंसुलिन की खोज किसने की थी? बैंटिंग एवं बेस्ट, डोमेक ने, रोनाल्ड या रोनाल्ड रॉस ने। तो क्वेश्चन नंबर 26 का जो आंसर होगा हो जाएगा बैंटिंग एवं वेस्ट ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, जमीन से आकाश में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र आकाश का सफल परीक्षण कब किया गया था? तो 27 नंबर में चार ऑप्शन है, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ नब्बे। सत्ताईस नंबर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ नब्बे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, महिला अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला का निधन कब हुआ था? 2001, 2003, 2004, 2002। तो 28 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 2003 में हुआ था निधन कल्पना चावला जी का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29, राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद की स्थापना कब हुई थी? 13 अप्रैल 2000, 15 अक्टूबर 1990, 29 नवंबर 1990, 18 फरवरी उन्नीस सौ चौरानबे। तो 29 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने, रॉबर्ट हुक, लुइस पाश्चर और हार्वे ने। तो चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपको चूज करना है जो कि आपका आंसर होगा, क्वेश्चन का आंसर होगा। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार्ल्स डार्विन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, हैजा टीका की खोज किसने की थी? तो दोस्तों ये आपके लिए आज इस वीडियो में होमवर्क है, आप इस क्वेश्चन का थर्टी वन क्वेश्चन का आंसर कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो जो आएगी सुपर थर्टी की, उसमें मैं इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताऊंगा। तो दोस्तों बस आज इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और आप बने रहिएगा मेरे YouTube channel Teachinfo Smart के साथ। तो आज दीजिए इस वीडियो में इजाज़त, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।